आपके अपने चैनल माई पाठशाला में और Pathshala Railway Exams में। आज के करंट अफेयर्स में मैं आपके सामने नहीं आऊँगा because थोड़ा सा काम आने की वजह से मुझे ये current affairs late night record करके आपको देना पड़ रहा है। फिलहाल आज तारीख है 22 अगस्त और आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आपके सामने हैं। जैविक खेती के तहत भारत का जैविक क्षेत्र की संख्या में कौन सा स्थान रहा, क्या होती है जैविक खेती या ऑर्गेनिक फार्मिंग, तो इसके बारे में चर्चा जरूर करेंगे, लेकिन उससे पहले चलते हैं इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर। राम मंदिर का निर्माण शुरू हो गया है। ऐतिहासिक घटना रही, राम मंदिर का निर्माण अयोध्या में होना शुरू हो गया है, जिसके लिए एलएनटी यानी कि लार्सन एंड टुब्रो ने हाथ मिलाया है और सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि रुड़की में है और आईआईटी मद्रास ने यहां पर निर्माण कार्य शुरू कर दिया गया है। सीबीआरआई और आईआईटी मद्रास वहां पर सॉइल टेस्टिंग कर रहे हैं, यानी जमीन की जांच कर रहे हैं कि अगर भविष्य में कभी भूकंप या किसी तरह की प्राकृतिक आपदा आती है तो यह मंदिर को सुरक्षित किया जा सके। तो मंदिर का निर्माण करने वाली कंपनी ने मिट्टी का परीक्षण शुरू कर दिया है और अयोध्या में भव्य श्री राम मंदिर का निर्माण 36 से 40 महीने के दौरान हो जाएगा। इसका निर्माण प्राचीन पद्धति से किया जाएगा। ट्रस्ट ने यह भी बताया, ट्रस्ट के जो मैनेजर हैं चंपत राय, उन्होंने बताया कि मंदिर के निर्माण में भारत की प्राचीन और पारंपरिक तकनीक का प्रयोग किया जाएगा। यह इतना मजबूत बनाया जाएगा कि भूकंप, तूफान और किसी भी प्राकृतिक आपदा का सामना कर सके। मंदिर में एक नई खास बात सुनने में आ रही है कि यहां पर लोहे का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा और I think मुझे ऐसा लगता है कि लोहे का इस्तेमाल इसलिए नहीं किया जाएगा क्योंकि इससे ये मंदिर थोड़ा सा कमजोर हो सकता है। दूसरा, धार्मिक आस्था का भी प्रश्न है, इस वजह से इसमें लोहे का कतई इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, यानी कि जो लोहे की सरिया वगैरह होती है उनका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। उसकी जगह यहां पर तांबे की पत्तियों का उपयोग किया जाएगा निर्माण के लिए। 18 इंच लंबी, 3 एम एम गहरी और 3 एम एम चौड़ी, 30 एम एम चौड़ी पट्टियों की लगभग 10,000 पट्टियों की आवश्यकता होगी। और ऐसे में इतना तांबा क्योंकि मैन्युफैक्चर करना मुश्किल है, तो लोगों से इसको लिए कहा गया है कि आप दान दें और जो आप पत्तियां दान देंगे तो उसमें आप नाम लिख सकते हो, अपने मोहल्ले का नाम लिख सकते हो। तो इस तरीके से जो लोग भी राम के ऊपर आस्था रखते हैं, भगवान राम के ऊपर आस्था रखते हैं, वो अपनी पत्तियां यहाँ पर दान करने के लिए कोशिश करेंगे। और बहुत बड़ी संख्या में लोगों ने उनसे संपर्क करना भी शुरू कर दिया है। तो फिलहाल अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। देखने लायक बात यह है, इंपॉर्टेंट यह है करंट अफेयर्स के लिए कि सीबीआरआई यानी कि सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट इसमें सामने आया है, रुड़की में यह स्थित है और आईआईटी मद्रास ने यहां पर काम शुरू किया है। एलएनटी इसको बनाने का काम शुरू करी है। अभी यहां पर एक्सपर्ट जो है वो जांच वगैरह कर रहे हैं। अगली जानकारी की तरफ चलते हैं। सेंटर ने एक बढ़िया योजना के बारे में बात की है और जैसे कि अन्य योजनाएं हैं, अगर उस, उसी तरीके से इसको लागू हुआ तो फिर ये गलत होगा, लेकिन मुझे लगता है कि ये सही तरीके से लागू होना चाहिए कि अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाएगा जो बेरोजगारी भत्ते के तरीके ही होगा। और जो लोग भी, जिन लोगों ने भी लॉकडाउन के दौरान 24 मार्च से लेकर 31 दिसंबर 2020 के बीच में अपनी नौकरी गंवाई है या जिनकी नौकरी जाने की आशंका है, अगर उन्होंने ईएसआईसी यानी कि एम्प्लॉयमेंट स्टेट इंश्योरेंस कमीशन के अंतर्गत यानी कि ईएसआईसी यानी कि कर्मचारी राज्य बीमा निगम के अंतर्गत अपना रजिस्ट्रेशन करा रखा है तो उन्हें इस योजना का फायदा मिल पाएगा। इस योजना में फायदा यह होगा कि उनके तीन महीने की जो सैलरी है वो 50 प्रतिशत तक उनके अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी। इसके लिए करना क्या होगा, इसके लिए उन्हें ईएसआईसी की साइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन कराना होगा और इसके लिए अप्लाई करना होगा। एक बार सारे कागज, सारी कागजी कार्रवाई पूरी हो जाएगी, सारी प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तो उनके खाते में इस पैसे को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो तीन महीने की सैलरी मिलने वाली है फिफ्टी परसेंट तक, यानी पचास प्रतिशत तक की सैलरी मिल जाएगी। तो जो लोग भी बेरोजगार हुए हैं इस लॉकडाउन के दौरान, इस, ऐसा माना जा रहा है कि अमूमन आंकड़ा है कि 40 लाख लोगों को यहां पर फायदा होने की उम्मीद रहेगी। अगली जानकारी है, लेबर ब्यूरो ने, श्रम मंत्रालय के अंतर्गत आने वाला लेबर ब्यूरो यानी कि श्रम ब्यूरो ने अभी हाल ही में अपना एक नया लोगो लॉन्च किया है। उनके पास कोई लोगो नहीं था तो इस लोगो का अनावरण किया गया है। लोगो के हिसाब से अगर बात करें तो जो इससे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनते हैं, लोगों के अंदर जो स्पेसिफिक चीजें होती हैं उनके बारे में आपको जरूर पढ़ना चाहिए, हम जरूर आपको बताएंगे अभी। तो श्रम और रोजगार मंत्री, राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार संतोष कुमार गंगवार, पहला तो यहीं से बन जाता है एक क्वेश्चन की संतोष कुमार गंगवार कौन है, श्रम एवं रोजगार मंत्री हैं वर्तमान समय में, ने श्रम ब्यूरो के एक आधिकारिक लोगो का अनावरण किया है। या लोगो श्रम ब्यूरो के उन तीन लक्ष्यों यानी कि सटीकता, वैधता और विश्वसनीयता को प्रतिनिधित्व करता है। इसमें एक नीले रंग का चक्र बनाया गया है और जो काम का प्रतिनिधित्व करेगा। नीला रंग यह भी बताता है कि ब्यूरो मेहनत कश कामगारों के साथ काम करता है। तो ये क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि नीला रंग जो है किस चीज को रिप्रेजेंट करता है श्रम ब्यूरो में, तो वो रिप्रेजेंट करता है मजदूरों को या मेहनत कश लोगों को। इसमें साथ साथ एक ग्राफ बनाया गया है, ग्राफ में तिरंगा का झंड, तिरंगा बनाया गया है, मतलब कि केसरिया है, व्हाइट कलर है और एक ग्रीन कलर है, जो ये दर्शाता है कि ये जो श्रम ब्यूरो है ये श्रमिकों से जुड़े हुए आंकड़े इकट्ठित करता है, जिसके लिए ब्यूरो प्रयासरत कहता है कि गुणवत्ता वाले डेटा संग्रहण किया जा सके। और श्रम ब्यूरो का मेन रीजन भी यही है, मेन उसका मकसद भी यही है कि जो भी श्रमिक हैं उनका डेटा इकट्ठा किया जाए और जिस तरीके से भी उनको रोजगार दिलाया जा सकता है, जिन तरीके से भी उनके लिए कुछ अच्छा किया जा सकता है किया जाए। इसमें गेहूं के फलके भी बनी हुई हैं। चलिए आपको लोगो दिखा देता हूं, बहुत अच्छी पिक्चर तो नहीं मिली मुझे। यहाँ पे श्रम ब्यूरो लिखा हुआ है और फिर उसके बाद यहाँ पर ये गेहूं के बाले बने हुए हैं, नीचे भारत इंडिया लिखा हुआ है। एक नीले कलर का चक्रदंत है जो ये दिखाता है कि ये मेहनत कश लोगों के साथ काम करता है। एक मेहनत जो होती है कभी बंद नहीं होती, लगातार चलती रहती है। इसके बाद एक बार ग्राफ दिखाया गया है जो कि केसरिया कलर में और हरे कलर में और व्हाइट कलर में यानी कि तिरंगे के कलर में है। फिर उसके बाद मोटो लिखा हुआ है एक्यूरेसी यानी कि सटीकता, वैलिडिटी यानी कि वैधता एंड रिलायबिलिटी यानी कि विश्वसनीयता। तो नया प्रतीक चिन्ह श्रम ब्यूरो का यह भी दर्शाता है कि ये एक डेटा आधारित संगठन है। डेटा कैसे पता चल रहा है, यहां पर उन्होंने ग्राफ बना के रखा हुआ है।
उन्होंने ये भी कहा कि ये लोगों को सत्यता, वैधता और विश्वसनीयता के तीन लक्ष्यों को प्रतिनिधित्व करता है। श्रम ब्यूरो की स्थापना 1941 में शिमला में की गई थी। तब इसका नाम रहन सहन लागत निदेशालय के रूप में हुआ था। फिर उसके बाद इसका नाम परिवर्तित किया गया और इसका उद्देश्य पारिवारिक बजट के बारे में जानकारियां रखना तथा एक समान रूप से देश के महत्वपूर्ण केंद्रों के रहन सहन की लागत सूचकांक को एकत्रित करना है कि किस तरीके से जो हमारा जीवन स्तर है अलग अलग राज्य में किस तरीके से वेरी करता है। तो श्रम ब्यूरो ने अपना एक नया लोगो जारी किया है। लोगो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा क्या क्या इसके स्पेशल पॉइंट है। इसके ऊपर सत्यमेव जयते भी लिखा हुआ है और अशोक स्तंभ वाला जो लोगो है वो भी यहां पर लिखा गया है। अगली जानकारी है लिंगराज मंदिर। इसके बारे में आपने जरूर सुना होगा। लिंगराज मंदिर की बात करें तो ये भुवनेश्वर के बहुत पुराने मंदिरों में से एक है और अपनी उत्कृष्ट कला शैली के लिए मशहूर है। ये उड़ीसा में स्थित है। तो हाल ही में उड़ीसा सरकार ने 11वीं शताब्दी के लिंगराज मंदिर को उसकी 350 वर्ष पूर्व वाली संरचनात्मक यानी कि कंस्ट्रक्शनल स्ट्रक्चर प्रदान करने की घोषणा की है। यानी कि ये उसके ऊपर कुछ काम करने जा रहे हैं। ये इसको थोड़ा सा और डेवलप करेंगे कि ये जैसा 350 साल पहले दिखता था वैसा दिखाई देने लगे, क्योंकि समय के साथ ये काफी परिवर्तित हो गया है। लिंगराज मंदिर की बात करें तो ये शिव को समर्पित एक मंदिर है जो उड़ीसा के भुवनेश्वर जिले में स्थित सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। भुवनेश्वर को पहले त्रिभुवनेश्वर भी कहा जाता था। भुवनेश्वर का मतलब है त्रिभुवन, यानी कि तीनों लोगों का स्वामी। तीनों लोगों का स्वामी भगवान महादेव को माना जाता है, भगवान शिव को माना जाता है और उन्हीं को भुवनेश्वर भी कहा जाता है, जबकि उनकी पत्नी पार्वती को भुवनेश्वरी कहा जाता है। वैसे तो यह मंदिर कलिंग वास्तुकला का सर्वोत्कृष्ट नमूना है। भुवनेश्वर को एकाम्र क्षेत्र भी कहा जाता है बिकॉज क्योंकि इस मंदिर का निर्माण देवल शैली में किया गया है और एक देवता के मूल के रूप में एक आम के वृक्ष के रूप में यहाँ पर संबंधित था, इसीलिए इसे एकाम्र भी कहा जाता है। तेरहवीं शताब्दी के संस्कृत ग्रंथ के अनुसार लिंगराज का देवता मूल रूप से एक आम के वृक्ष से संबंधित था। इसके अलावा कुछ फैक्ट है, यहाँ पे मैंने एक लिंक दिया हुआ है जिसके जरिए आप लिंग राज मंदिर के बारे में बहुत कुछ पढ़ सकते हो। धार्मिक मान्यता यह है, मतलब कि जो हमारी दंत कथाएं हैं, उन सुन, सुनी हुई बातें हैं, उनमें से माना जाता है कि लिट्टी और वसा नाम के दो भयंकर राक्षस थे जिनका वध पार्वती जी ने यहीं पर किया था और फिर संग्राम के बाद उन्हें प्यास लगती है, जिसकी वजह से शिव जी ने यहाँ पर एक कुआं बनाया। उस कुएं का नाम बिंदु सागर है और ये माना जाता है कि वहां पर उन्होंने कई नदियों को बुलाया था, जिसकी वजह से ये भरा रहता है। सैकड़ों वर्षों से भुवनेश्वर यहीं पूर्वोत्तर भारत में शैव संप्रदाय का प्रमुख केंद्र रहा है। कहते हैं कि मध्य युग में यहाँ सात हजार से अधिक मंदिर और पूजा स्थल थे, जिनमें से अब करीब 500 ही बचे हैं। ये मंदिर वैसे तो भगवान शिव को समर्पित है, लेकिन शालिग्राम के रूप में यहाँ भगवान विष्णु भी आपको मौजूद मिल जाएंगे।
ये उड़ीसा में स्थित है, जिला जो रहेगा वो खुर्दा रहेगा और इसके निर्माता माना जाता है कि 615 से छह सौ सत्तावन ईस्वी के दौरान इसका निर्माण ललाट इंदु केसरी ने किया था। ये भगवान शिव को समर्पित एक हिंदू धार्मिक स्थल है और बहुत कठिन है, मतलब कि अगर कोई भी गैर हिंदू निवासी यहाँ पर जाने की कोशिश करता है तो मंदिर में उसका प्रवेश वर्जित है। बल्कि बगल में एक छोटा सा बड़ा सा चबूतरा बना हुआ है, ऊंचा चबूतरा है, वहां से खड़े होकर आप लिंगराज मंदिर को बड़ी आसानी से देख सकते हो। लिंगराज का अर्थ असल में होता है लिंगम के राजा, जो यहाँ भगवान शिव को कहा गया है। वास्तव में यहाँ भगवान शिव की पूजा पहले कीर्तिवास के रूप में होती थी, लेकिन बाद में उनकी पूजा हरिहर के नाम से की जाने लगी है। ऐसा माना जाता है कि जो भगवान शिव है उनके कई रूप हैं, उनमें से एक हरिहर के नाम से यहाँ पर पूजा की जाती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट, लिंगराज मंदिर कहां पर है? उड़ीसा में, जिसका वापस से रेनोवेशन होने वाला है। इसके निर्माता कौन थे, यानी इसको बनवाया किसने था? इसको बनवाया था ललाट इंदु केसरी ने। कलिंग शैली में यह मंदिर निर्मित किया गया है। क्योंकि हम उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा के बारे में कुछ करंट अफेयर देख लेते हैं। उड़ीसा एक ऐसा पहला ऐसा राज्य है जिसने अभी हाल ही में बंदे उत्कल जननी नाम का एक राज्य गान, यानी कि अपने लिए स्पेशल एक एंथम एक्सेप्ट किया है। और स्टेट का पहला वर्चुअल पुलिस स्टेशन जो है वो अभी हाल ही में सीएम नवीन पटनायक ने उड़ीसा में लॉन्च किया था। सी विजिल और वोटर हेल्पलाइन नाम के दो वोटर हेल्पलाइन ऐप नजर आए थे, जिनको अभी हाल ही में ई गवर्नेंस अवार्ड दिया गया था भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर जो है इसने अभी हाल ही में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के पहले एडिशन का इनॉग्रेशन किया था, उसको होस्ट किया था। मिंती मिश्रा का संबंध भी उड़ीसा से है, जो वेटनरी ओडिसी डांसर हैं, ओडिसी में डांस करती थी। मनमोहन पात्रा एक प्रसिद्ध फिल्म मेकर थे जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया, और मिंती मिश्रा का भी हाल ही में निधन हो गया था। दूसरा बिमस्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट यानी कि आपदा प्रबंधन एक्सरसाइज, ये भी आपको भुवनेश्वर में देखने को मिला था। इंडिया ने FIFA under 17 women's world cup की मेजबानी करने का फैसला किया है, जिसकी थीम रहेगी किक ऑफ द ड्रीम. ये ऑफिशियल लोगन रहेगा, स्लोगन होगा इसका। उड़ीसा पहला स्टेट है जिसने एसएचजी यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए मिशन शक्ति नाम का एक मंत्रालय बना रखा है। मो जीवन प्रोग्राम एक शुरू किया गया था कोविड 19 के दौरान सीएम पटनायक द्वारा, ताकि कोरोना वायरस पेंडेमिक से लड़ा जा सके। और अपने पिता के नाम पर उन्होंने एक पुस्तक का विमोचन भी किया था बीजू पटनायक के नाम पर, the adventures of daredevil democrat. Odisha सरकार ने अभी यूनिसेफ के साथ मिलकर मो प्रतिभा नाम की एक योजना का अनावरण किया था। मो प्रतिभा एक प्रोग्राम था जिसमें जो बच्चे हैं उनको जो भी प्रतिभाशाली बच्चे हैं उनको एंगेज किया जा सके, ताकि वो लॉकडाउन के दौरान कुछ ना कुछ उनको इनोवेटिव मिलता रहे, वो करते रहे। अभी हाल ही में पेटा का हीरो टू एनिमल अवार्ड जो है वो उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक को गया था। चीफ मिनिस्टर वर्तमान समय में नवीन पटनायक हैं, बीजेडी यानी कि बीजू जनता दल से आते हैं। गवर्नर वर्तमान समय में गणेशी लाल है, कैपिटल सिटी भुवनेश्वर है। सेक्रेड पिग यानी कि पीपल को यहाँ का राजकीय वृक्ष माना जाता है।
अशोक का जो है फूल जो होते हैं वो स्टेट फ्लावर माने जाते हैं और इंडियन रोलर जो है वो स्टेट बर्ड है यहाँ पर और स्टेट एनिमल सांबर डियर यानी सांबर हिरन को यहाँ का राजकीय पशु माना जाता है। 20 सीटें आपको लोकसभा में देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में 10 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। इस स्लाइड को बार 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 रिपीट करने से बहुत सारी चीजें आपको बहुत आराम से याद हो जाती हैं। ये उसी की हिंदी वाली स्लाइड है, जैसा कि मैं आपको हमेशा करवाता हूं। आगे चलते हैं। अब ये हमारा क्वेश्चन आ गया जो हमने अभी आपके मेन स्क्रीन पर देखा था, यानी कि होम स्क्रीन पर देखा था। तो पहला स्थान है, अगर हम ऑर्गेनिक फार्मर्स की बात करें, पहले तो बात मैं आपको बता दूं ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होती है। जैविक खेती होती है जिसमें किसी भी रासायनिक उर्वरक का प्रयोग नहीं किया जाता, केवल जैविक उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है, जैसे कंपोस्ट हो गया, गोबर हो गया, इसी तरीके से यूरिया वगैरह हो गया। यूरिया मतलब कि जो जैविक रूप से यूरिया प्राप्त किया जाता है तो उसको लेके यहाँ पर खेती की जाती है। इससे फायदा ये होता है कि जमीन को नुकसान भी नहीं पहुंचता है और जो पौष्टिकता होती है वो भी काफी बड़ी रहती है। तो भारत में जैविक खेती के विकल्प अगर देखें तो बहुत शुरू से हैं। ऐसा नहीं कि भारत अभी से जैविक खेती कर रहा है, भारत में पुराने समय से ही गोबर की खाद का प्रयोग होता रहा है, तो जैविक खेती के मामले में भारत पहले से ही काफी अग्रणी है। तो कृषि मंत्रालय के अनुसार अभी एक आंकड़ा जारी किया गया जिसमें यह पता पता चलता है कि जैविक खेती के तहत भारत में जितना जैविक क्षेत्र है, यानी कि ऑर्गेनिक फार्म है, जितना हमारे पास जितने में हम जैविक खेती करते हैं उसमें हम नौवें स्थान पर हैं। और जैविक किसानों की संख्या में, यानी कि जितने लोग यहां पर जैविक खेती करते हैं उसके नाम उसके मामले में हम पहले स्थान पर हैं। हो भी क्यों ना, क्योंकि हमारी जनसंख्या सबसे ज्यादा है। एक नई जानकारी और सामने आई कि सिक्किम जो है उसने अपने आप को पूरी तरह से जैविक बनने वाला पहला राज्य है और ये दुनिया का पहला राज्य है जिसने अपने आप को पूरी तरीके से जैविक खेती करने वाला राज्य बनाया है। और इसके अलावा त्रिपुरा और उत्तराखंड में भी इसी तरह के अन्य राज्यों में भी ऐसे लक्ष्य तय किए गए हैं। भारत की बात की जाए तो प्रमुख जो ऑर्गेनिक इंपोर्ट है वो देखा जाए, एक्सपोर्ट है सॉरी, वो अलसी है, तिल है, सोयाबीन है, चाय है, अदरक है, चावल और दालों का होता है। और जैविक खेती की बात की जाए तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो कि आपके यूएनजीए ने यानी संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2015 में अपनाई थी, और उनके मुताबिक यह है कि 2030 तक हमें 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल यानी सतत विकास लक्ष्य प्राप्त करने हैं। उसमें सेकंड नंबर पर है भूख को समाप्त करना यानी कि जीरो हंगर, और सुरक्षा और बेहतर पोषण प्राप्त करना, टिकाऊ कृषि को बढ़ावा देना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए, उसके बारे में हम अगली स्लाइड में डिस्कस करेंगे। लेकिन देख लेते हैं बायो ऑर्गेनिक के लिए हमारी केंद्र सरकार ने अभी तक क्या किया है। केंद्र सरकार ने इसके लिए दो योजनाओं को शुरू किया है 2015 से। एक एमओवीसीडी है, मतलब mission organic value chain development. इसमें क्या होगा कि इस तरीके से खेती को करना जिससे सभी खेत, सभी जो जमीन है वो बंदर ना हो पाए और जो ऑर्गेनिक फार्मिंग है उससे जरिए धीरे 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 उसमें इंप्रूवमेंट होता जाए। परंपरागत कृषि विकास योजना यानी कि पीकेवीवाई, ये एक ऐसी कृषि योजना है जिसमें हम अपने पुराने समय की यानी प्राचीन समय की जो हमारी योजना है हम उसको यूज कर पाएंगे यहाँ पर।
तो किसानों को जैविक खेती अपनाने और लाभकारी प्रीमियम के कारण पारिश्रमिक सुधार के लिए दो कार्यक्रमों की शुरुआत की गई थी। जो लोग भी ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग कर रहे थे, उनको यहाँ पर सब्सिडी देने की भी बात की गई थी। 2018 को जिसको कृषि निर्यात नीति वर्ष भी कहा जाता है, का उद्देश्य भारत को वैश्विक जैविक बाजारों में एक प्रमुख कारोबारी के तौर पर उभरने में मदद करना रहा। और भारत के प्रमुख जैविक निर्यात में सन बीज, तिल, सोयाबीन, औषधि, चावल और दालें शामिल हैं, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि लगभग 50 प्रतिशत की वृद्धि हुई है हमारे ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग के दौरान, जिनका मूल्य इक्यावन सौ इक्यावन करोड़ रुपए तक रहा। आगे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के ज़रिए किसान अपनी खेती का, यानी कि जैविक ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग का जो भी उनका प्रोडक्ट है, उसको डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट जैविकी खेती के नाम डॉट इन के नाम से एक पोर्टल है, वहाँ पर ये इसको सेल कर सकते हैं। आपने बहुत कुछ याद कर रखा होगा, मुझे पता है कि आपने अपनी पढ़ाई के दौरान बहुत कुछ याद रखा होगा। मेरे कहने पर एक रिकमेंडेशन और याद कर लीजिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में कौन सा, कौन से नंबर पे आता है। जैसे पहले नंबर पर नो पावर्टी आता है, दूसरे नंबर पर ज़ीरो हंगर आता है, तीसरे नंबर पे गुड हेल्थ आता है और चौथे नंबर पे क्वालिटी एजुकेशन, पाँचवें पे जेंडर इक्वलिटी और छठे पर क्लीन वाटर एंड सैनिटाइजेशन। कम से कम छह तो ज़रूर ही याद कर लीजिए, क्योंकि अभी देखा जा रहा है कि इससे क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बन रहे हैं और वो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सतत विकास लक्ष्य नंबर छह में क्या था। जैसे एसएससी ने अभी इस बार पूछ लिया था कि क्लीन वाटर एंड सैनिटाइजेशन जो है, यह ऐसे पूछा था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर सिक्स में किस विषय को रखा गया है, तो उसमें जो विषय है वो है क्लीन वाटर एंड सैनिटाइजेशन। ये सत्रह गोल हैं जो यूएनजीए ने, यानी कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक्सेप्ट किए थे। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक्सेप्ट किए थे ये तीन के सत्रह गोल, और ये कोशिश की गई है कि इन्हें 2030 तक पाया जा सके। अगली जानकारी है, इंडियन रेलवे ने अभी हाल ही में एक ट्रायल शुरू किया है रो रो सर्विस का। रो रो सर्विस का फुल फॉर्म है रोल ऑन रोल, यानी गाड़ी के ऊपर गाड़ी। तो गाड़ी के ऊपर गाड़ी का मतलब है रेलगाड़ी के ऊपर ट्रक चढ़ा दिया इन्होंने, और ये शुरू किया है दक्षिण रेलवे। अगर आप दक्षिण रेलवे की बात करें तो अभी हाल फ़िलहाल ये काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं। जैसे अभी आपको याद होगा कि इन्होंने एनोकेंडा, एनाकोंडा नाम की एक दुनिया की सबसे बड़ी मालगाड़ी चला दी, ढाई किलोमीटर लंबी मालगाड़ी इन्होंने चला दी, जिसमें दो सौ इक्यावन वैगन जोड़ दिए थे। ये भी दक्षिण रेलवे ने शुरू किया था। और दक्षिण रेलवे जो ने रोल ऑन रोल शुरू किया है, इससे मिली जानकारी के अनुसार ये केरल में शुरू किया गया। केरल के कोझिकोड और एर्नाकुलम क्षेत्रों से सब्ज़ी उठाई जाएगी, नारियल और रबर से लदे ट्रकों को गुजरात और महाराष्ट्र तक ले जाया जा सकेगा, जिससे क्या होगा, ट्रकों का जाने का समय भी बचेगा और ये सब्ज़ी, नारियल और रबर जो खराब हो सकते हैं उनको खराब होने से बचाया भी जा सकेगा। तो रो रो सर्विस कहां शुरू की गई? दक्षिण रेलवे द्वारा। अभी टोकुरा सोरनार खुर में खंड में इसका परीक्षण किया गया। इसको शुरू करने के लिए केरल में इसको शुरू किया जाएगा। अगली जानकारी है आईनॉक्स। आप सभी आईनॉक्स को जानते होंगे, मूवी देखने जाते होंगे तो थिएटर आईनॉक्स के आपको मिलते होंगे। तो ये जो है ये स्पॉन्सर बना है इंडियन टीम के लिए, टोक्यो ओलंपिक में भाग लेने वाली इंडियन टीम के लिए स्पॉन्सर बने हैं। अभी हमें याद आया कि कुछ दिन पहले ही, सॉरी कल ही तो मैं बता रहा हूं कि आईपीएल के लिए स्पॉन्सरशिप किसने हासिल की है, ड्रीम इलेवन ने हासिल की है। 222 करोड़ रुपए में आईपीएल जो कि संयुक्त अरब अमीरात में होने वाले हैं सितंबर के दौरान, तो उसमें इन्होंने एक स्पॉन्सरशिप हासिल कर ली है इस साल के लिए। उसी तरह से टोक्यो ओलंपिक गेम्स के लिए टीम इंडिया की जो स्पॉन्सरशिप मिली है वो मिली है आइनॉक्स को। भारत में आइनॉक्स ग्रुप सबसे ज्यादा मशहूर सिनेमा स्क्रीनिंग के लिए है और टोक्यो 2020 के साथ आइनॉक्स ग्रुप एक India one India team India को भी अपने मल्टीप्लेक्स के जरिए लोगों तक पहुंचाएगा और उसको स्पॉन्सर भी करेगा। इस साझेदारी के तहत अपनी मनोरंजन कंपनी आइनॉक्स लेजर लिमिटेड के जरिए टीम प्रचार में भी सहयोगी होगी। टोक्यो ओलंपिक की बात करें तो टोक्यो ओलंपिक की नई डेट के मुताबिक इसे फ्राइडे 23 जुलाई 2021 को शुरू होंगे और 8 अगस्त संडे को ये खत्म हो जाएंगे। 2020 में इन्हें होना था बट ये कोविड नाइनटीन की वजह से नहीं हो पाए। इसका स्लोगन है टोक्यो ओलंपिक 2020 का यूनाइटेड बाय इमोशन। इसके दो मस्कट हैं, Mirai Toba for Tokyo Olympic और पैरालंपिक के लिए सोमाइटी। ध्यान रखिएगा, Someity and Miraitowa is the mascot, are the mascot for, uh, Tokyo Olympic. United by emotion इसका स्लोगन है। अब बारी है न्यूज फटाफट की। International day of remembrance the tribute to victims of terrorism, यानी आतंकवाद से जो लोग पीड़ित होते हैं उनकी याद में उनको श्रद्धांजलि देने के लिए संयुक्त राष्ट्र हर साल 21 अगस्त को एक दिन मनाता है। इस बार ये तीसरा दिवस मनाया जा रहा है और इस बार इसकी थीम है not forgotten stories of remembrance of victims of terrorism. तो हाल फिलहाल international day of remembrance and tribute to victims of terrorism मनाया गया 21 अगस्त को और इसकी थीम इस बार रही not forgotten stories of remembrance for victims of terrorism. ये तीसरा दिवस था। वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे भी 21 अगस्त को मनाया गया है। विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस 21 अगस्त को दुनिया भर में मनाया जाता है। यह दिन पुराने वयस्कों को प्रभावित करने वाले मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाता है, क्योंकि देखा जाता है कि जो वयस्क हो जाते हैं, जो ओल्ड पीपुल हो जाते हैं, उनके बच्चे उनका ध्यान नहीं रखते और उनका बुढ़ापे में उनको काफी ज्यादा, आ, तकलीफों का सामना करना पड़ता है। तो ऐसी ना हो, इस तरह से चौदह दिसंबर दो हजार उन्नीस सौ, चौदह दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 21 अगस्त को विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। तो 21 अगस्त को हमने दो डे देखे, एक remembrance for the, uh, terrorist victim and, uh, world senior citizen day 21 August. UNG की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के जो इस समय आपके अध्यक्ष हैं तिजानी मोहम्मद बंदे, जो नाइजीरिया से बिलोंग करते हैं, सितंबर 2020 में वो रिटायर हो जाएंगे। उनकी जगह वोल्कान बोजकिर जो हैं वो 75वीं यूएन जनरल असेंबली के नए प्रेसिडेंट बनाए जाएंगे। वोल्कान बोजकिर तुर्की से आते हैं, तुर्क से, तुर्की से संबंधित है इनका। अगली जानकारी तरफ चलें तो कीथ रेवल, कीथ रोवले, नाम बड़ा अजीब है, ये त्रिनिदाद और टोबैगो के नए पीएम बने हैं लगातार दूसरी बार। तो कीथ रोवले ने लगातार दूसरी बार 5 साल के कार्यकाल के लिए त्रिनिदाद और टोबैगो गणराज्य के प्रधानमंत्री रूप में शपथ ली है। वो सत्तारूढ़ पीपल्स मूवमेंट, नेशनल मूवमेंट के नेता हैं। त्रिनिदाद और टोबैगो की राजधानी है पोर्ट ऑफ स्पेन। मुद्रा चलती है त्रिनिदाद टोबैगो डॉलर एंड वर्तमान समय में प्रेसिडेंट हैं पाउला माई वीकेस।
इसके अलावा एक और है फ्रांसिस्को एशुए, फिर से बने गए हैं इक्वेटोरियल गिनी के प्रधानमंत्री। फ्रांसिस्को पास्कल इवेगे ओबामा एशुए, बहुत बड़ा नाम है, लगातार तीसरी बार इक्वेटोरियल गिनी राज्य के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। 14 अगस्त 2020 को राष्ट्रपति की आलोचना के बाद राष्ट्रपति टेओडोरो ओबियंग को अपना इस्तीफा सौंप दिया था। अब दोबारा से चुने गए हैं। आर्थिक समस्या को हल करने के लिए सरकार को भंग कर दिया गया था और फ्रांसिस्को एसुए को पहली बार 23 जून 2016 में इक्वेटोरियल गिनी के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। इक्वेटोरियल गिनी की राष्ट्रपति हैं टेओडोरो ओबियंग, राजधानी मलाब, मलाबो और इक्वेटोरियल गिनी की मुद्रा है मध्य अफ्रीकी सेफीए फ्रैंक। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अब बारी है वन लाइनर की। श्रम मंत्रालय के किस संगठन ने एक नया लोगो लॉन्च किया है? श्रम ब्यूरो ने। भारतीय रेलवे के किस क्षेत्र ने रोल ऑन रोल या रोरो सेवा का ट्रायल रन किया? वो है दक्षिण रेलवे। कैबिनेट ने अभी हाल ही में नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए, आपके जो भी प्रश्न है वो वहां पर सॉल्व हो जाएंगे। तो एक कॉमन परीक्षा आयोजित करने की बात की है अयोध्या में। हाँ, इससे जुड़ी हुई एक और न्यूज है कि मध्य प्रदेश सरकार ने एक घोषणा की है कि मध्य प्रदेश में जो भी अब नौकरियां दी जाएंगी राज्य सरकार की, तो पहली बार तो वो जो मध्य प्रदेश के युवा होंगे उन्हीं को दी जाएगी। और दूसरा पॉइंट उन्होंने ये भी बोला है कि इसी के जरिए वो नौकरी देंगे, यानी सीईटी में आप जो नंबर लेके आओगे उसके जरिए आपको और कोई यार परीक्षा नहीं देनी पड़ेगी, सीईटी के मेरिट के आधार पर आपको नौकरियां कई विभागों में प्राप्त हो जाएंगे। तो ये मध्य प्रदेश वाली सरकार का एक अच्छा आ, मुझे स्टेप लगा कि अगर इसके बाद कोई और परीक्षा नहीं करा रहे हो, सही है सेंटर में आप करा लो, लेकिन जो स्टेट लेवल की परीक्षा है उनमें सीईटी में आप दे दो तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, बहुत सारे युवाओं को लाभ हो जाएगा, बहुत सारे उन्हें अलग अलग एग्जाम नहीं देने पड़ेंगे। आगे चलते हैं, तो आगे चल के देखना है कि इसमें निकलता क्या है, क्योंकि ये अभी भविष्य के घर में ही है, इसमें क्या क्या निकलेगा। फिलहाल अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए सीबीआरआई रुड़की और आईआईटी मद्रास को साथ किया गया है। कोरोना संकट के बेरोजगार हुए कर्मचारियों को उनके पिछले तीन महीने के वेतन के औसत से लगभग कितने प्रतिशत तक की रकम दी जाएगी? पचास प्रतिशत तक की उनको बेरोजगारी भत्ते के रूप में दी जाने वाली है। लिंगराज मंदिर कहाँ है? उड़ीसा में, इसका भी रेनोवेशन होने वाला है। जैविक खेती के तहत भारत जैविक क्षेत्र यानी कि बायो सॉरी ऑर्गेनिक फार्म की अगर हम बात करें तो ये वर्तमान समय में नौवें नंबर पर चल रहा है। टोक्यो ओलंपिक गेम्स के लिए टीम इंडिया का ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन हो गया है? आइनॉक्स ग्रुप। और संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल आतंकवाद पीड़ितों की याद में श्रद्धांजलि देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 21 अगस्त को। विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस भी दुनिया में मनाया जाता है 21 अगस्त को। अब बारी है आज के क्विज की। कैबिनेट ने नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के गठन को मंजूरी दे दी है। श्रम मंत्रालय के किस संगठन के लिए एक नया लोगो लॉन्च किया गया है? लेबर ब्यूरो के लिए। भारतीय रेलवे ने किस क्षेत्र में रोरो सेवा का ट्रायल रन किया है? तो वो है साउथर्न सदर्न रेलवे यानी कि दक्षिण रेलवे जोन। और अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण के लिए सीबीआरआई रुड़की और किसने निर्माण कार्य शुरू कर दिया है? तो वो है आईआईटी मद्रास। एलएनटी भी इसमें बात कर रही है। कोरोना संकट के दौरान कितने प्रतिशत तक उनकी रकम यानी कि सैलरी उनको दी जाएगी जो भी बेरोजगार हुए हैं? तो पचास प्रतिशत तक की उनकी तीन महीने की सैलरी उनको दे दी जाएगी एज ए बेरोजगारी के हित लाभ के रूप में, यानी कि एज ए अनएम्प्लॉयड एम्प्लॉय जो भी है उनको अनएम्प्लॉयड बेनिफिट के रूप में ये दिया जाएगा। लिंगराज मंदिर कहाँ पर है? ये उड़ीसा में है। वैसे तो ये शिव जी के ऊपर समर्पित मंदिर है, पर आप यहाँ पे विष्णु जी की भी पूजा कर सकते हैं। जैविक खेती के तहत भारत के जैविक क्षेत्र की संख्या में कौन सा स्थान रहा? नौवां स्थान रहा है, जबकि किसानों के मामले में ये पहले स्थान पर है। टोक्यो ओलंपिक गेम्स के लिए टीम इंडिया का ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन रहेगा? तो वो रहेगा आइनॉक्स। और आतंकवाद से पीड़ितों की याद में श्रद्धांजलि देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 21 अगस्त को। और विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस दुनिया भर में कब मनाया जाता है? ये भी 21 अगस्त को। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, और आज और कल भी इसी तरह से आपको करंट अफेयर्स मिलेगा, थोड़ा सा मैनेज कर लीजिए। आज के लिए इतना ही रखता हूँ। Thank you so much, bye bye. Video को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि मेहनत उतनी ही लगी है करंट अफेयर्स करने में, कम नहीं लगी है। मैं आपके सामने नहीं हूं, ये बात अलग है, बट मेहनत उतनी ही लगी है। तो अभी के लिए thank you so much, bye bye, take care.